हेलो दोस्तों, मैं नागेंद्र राजपूत आपका स्वागत करता हूं worldlookcomputer class में। दोस्तों, ms word की आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं आई कार्ड बनाना जानेंगे। अगर आप किसी भी स्कूल में, किसी भी कॉलेज में या किसी भी या फिर किसी भी ऑफिस में अगर आप वर्क करते हैं तो अगर आपको आई कार्ड बनाने की ज़रूरत पड़ती है तो आप ms word में आई कार्ड को किस तरीके से आप डिज़ाइन कर पाएंगे। तो आज हम इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आई कार्ड बनाना। तो ये जो आई कार्ड हमने बनाए हुए हैं ये एक सैम्पल फॉर्मेट है। इसी तरीके से आपको आई कार्ड बनाना आज हम बताने वाले हैं। तो हम चलते हैं ms word में न्यू पेज पर। तो हमने एक नया पेज ले लिया और मुझे यहाँ पर एक इंसर्ट टैब में जाने के बाद एक शेप्स ले लेना है। यहाँ से मैंने एक शेप्स ले लिया और इस शेप्स को मैंने यहाँ से इस तरीके से ड्रॉ कर लिया। शेप्स का मैंने यहाँ से एक साइज़ भी डिसाइड कर लिया, 2.2 विड्थ हाइट ले लिया और 3.2 मैंने इसकी विड्थ ले लिया और विड्थ इसकी 3.3 भी कर लेता हूँ मैं, थोड़ा सा विड्थ बढ़ा लिया। अब मुझे इसको करना है वाइट। इसको वाइट करने के लिए मुझे यहाँ पे क्लिक कर लेना है और इसकी आउटलाइन जो कलर है वो मुझे थोड़ा सा इसका वेट कम कर लेना है इस तरीके से। अब मुझे क्या कर लेना है, यहाँ पर ऊपर एक शेप्स लेनी है, इसी का एक डुप्लीकेट बना लेता हूँ मैं। कंट्रोल डी किया और इसी के ऊपर मैंने इसको रख लिया। ये यहाँ पे मैंने क्लिक किया और उसके बाद इसको छोटा कर लिया इस तरीके से। इसमें मुझे कलर फिल करना है। जो भी आप कलर फिल करेंगे यहाँ से कलर फिल कर सकते हैं और इसकी जो आउटलाइन है वो मैं हटा देता हूँ। इसी दूसरा भी आपको कंट्रोल डी कर लेना है, इसी का डुप्लीकेट बना लेना है और इसको थोड़ा सा इस तरीके से कर देना है। और बीच में मुझे एक लाइन बनानी है, तो लाइन बनाने के लिए फिर दोबारा से मैंने कंट्रोल डी किया और इसको इन दोनों के बीच में इसको रख देना है। और यहाँ से आपको क्या कर लेना है, शिफ्ट दबाना है और छोटा कर लेना है। इस लाइन का कलर जो रखना है वो मुझे ये येलो देना है और आउटलाइन जो कलर है वो हटा देनी है। ये इस तरीके से मैंने इसको दे दिया और इसको आप चाहें तो डाउन कर सकते हैं। ऊपर मुझे नेम लिखना है और इसको थोड़ा डाउन कर लेना है इस तरीके से। ऊपर मुझे कंपनी का नेम और नीचे लिखना है इस तरीके से।
ऊपर मुझे कंपनी का नेम और नीचे लिखना है आई कार्ड है, स्टूडेंट का आई कार्ड है, एम्प्लॉयर का आई कार्ड है, जो भी आपको लिखना है वो आपको यहाँ पे लिख सकते हैं। तो मैं ऊपर यहाँ पे एक नाम डाल लेता हूँ। इंसर्ट में जाएंगे और वर्ड आर्ट गैलरी में आपको ये फॉर्मेट आपको मिलेगा। और यहाँ पर मुझे क्या कर लेना है, इसका जो फॉन्ट का साइज़ है वो थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा लग रहा है मुझे, यहाँ से मुझे छोटा कर लेना है और इसका जो भी वो हटा देना है। इसको बीच में रख लिया मैंने और मैंने यहाँ पर ये your text here लिखा हुआ इसको मुझे हटा देना है और मुझे यहाँ पर अपने इंस्टीट्यूट का नाम मैंने लिख लिया। और नाम लिखने के बाद इसको यहाँ पर सेट कर देना है। फॉन्ट का साइज़ थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा लग रहा है तो वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो ये नाम भी सेट हो गया है, इसमें कलर भी चेंज करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से कलर चेंज कर सकते हैं। मैंने यहाँ वाइट कलर दे दिया ये, और इसी को मुझे कर लेना है कॉपी, कंट्रोल दबा के, और यहाँ पर मुझे लिख देना I card, ID card, ID card, मुझे यहाँ पे id card, मैंने id card लिख दिया और इसको उठा के यहाँ बीच में रख दिया। ये इस तरीके से इसको यहाँ बीच में कर दिया, ये मैंने लिख दिया। यहाँ पर मुझे एक शेप्स लेनी है, इंसर्ट में जाना है और शेप्स में जाना है और यहाँ पर राउंड रेक्टेंगल वाली शेप्स लेनी है, जो कि मुझे इसमें फ़ोटो लगाना है। और इसमें फ़ोटो डाल लेंगे और इसका जो आउटलाइन जो बॉर्डर है मैं येलो देता हूँ और इसका जो वेट है वो मुझे थोड़ा सा पतला कर देना है और इसमें एक फ़ोटो डाल देना है आपको। फ़ोटो डालने के लिए आपको सेव फॉर्मेट में जाना है और सेव फिल्म में जाना है और यहाँ से पिक्चर पे क्लिक कर लेना है। फ्रॉम फाइल में जाना है। फ्रॉम फाइल में जाने के बाद आप देखेंगे एक ओपन ब्राउज़र निकलेगा और यहाँ से जिस लोकेशन में आपकी फ़ोटो पड़ी हुई है मैं ये फ़ोटो डाल लिया और ओके कर दिया।
ये इंसर्ट हो चुका है। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर मुझे स्टूडेंट का नेम, स्टूडेंट का father's name, mother's name, class, school, तो वो फॉर्मेट इसमें डालना है। तो वो फॉर्मेट बनाने के लिए आपको क्या करना है, ये जो हमने लिया हुआ है इसको कॉपी कर लेना है यहाँ पे, और इसका जो फॉर्मेट का जो कलर है, फॉन्ट का जो कलर है वो मुझे ब्लैक कर देना है, और यहाँ से फॉन्ट की जो स्टाइल है वो मुझे चेंज कर देनी है। तो मैं यहाँ से जो फॉन्ट रखता हूँ वो टाइम्स न्यू रोमन रखता हूँ, टाइम्स न्यू रोमन मैंने क्लिक किया, ये आ गया, और इसका फॉन्ट का साइज़ यहाँ से छोटा कर सकते हैं। ये मैंने यहाँ से दे दिया। अब यहाँ पे मुझे क्या लिखना है वो डाल दीजिए। मुझे लिखना है यहाँ पर नेम, तो मैं नेम लिखा और यहाँ पर मैंने डॉट डॉट लगा दिया यहाँ पर, यहाँ तक। अब मुझे यहाँ पे इंटर करना है और इंटर करने के बाद मुझे यहाँ पर लिखना है फादर्स नेम, तो फादर्स नेम और यहाँ पे डॉट डॉट लगा देने हैं यहाँ से इस तरीके से, ठीक। और इसके बाद मुझे लिखना है मदर्स नेम, तो मैंने मदर्स नेम लिखा और डॉट डॉट लगा दिया। ये मैंने डॉट डॉट लगा दिया और इंटर किया। यहाँ पे मैंने लिखा क्लास, यहाँ पे क्लास लिखने के बाद मैंने डॉट डॉट लगाया और उसके बाद मैंने लिखा यहाँ पे school name, school name, school name लिखेंगे हमने। ये इंटर किया और एक लाइन नीचे और बड़ा कर दिया, क्योंकि स्कूल का नेम ज़्यादा बड़ा होता है, वो आपने यहाँ पे डाल दिया। तो ये मैंने फॉर्मेट ले लिया और मैं इसको थोड़ा सा फॉन्ट की जो स्टाइल है बोल्ड रखना चाहते हैं या फिर आप इसको नॉर्मल रखना चाहते हैं, और मेरे ख्याल से इसका फॉन्ट का जो आउटलाइन कलर है वो आपका आ रहा है, तो मैं वो यहाँ से हटा देता हूँ, आउटलाइन नो कर देता हूँ यहाँ से टेक्स्ट की। यहाँ से चेक कर लेते हैं, नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। अब क्या करना है, मुझे नीचे एक बॉर्डर बनाना है जो एड्रेस देने के लिए। तो वो एड्रेस देने के लिए आपको क्या करना है, मैं इसी को ही कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल दबा के नीचे यहाँ पर लेके आएंगे और मैंने यहाँ पे इसको रख लिया।
ये मैंने रख दिया। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ और मैं एडिट शेप में जाऊँगा, यहाँ पर एडिट पॉइंट पे, और मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और इसको मैं थोड़ा सा डन कर लेता हूँ। और इस पॉइंट पे मैं क्लिक करूँगा, इसको थोड़ा सा मैं अप कर लेता हूँ इस तरीके से। और मैं यहाँ पर एक एड्रेस टाइप कर देता हूँ। और एड्रेस टाइप करने के लिए मुझे क्या करना होगा, जो मैंने आई कार्ड लिखा हुआ उसको कॉपी करके मैंने यहाँ पर रख दिया और मैंने यहाँ पर एफ टू दबाया और इसको इरेज कर दिया। और मैं यहाँ पे नेम डाल देता हूँ, एड्रेस, जो भी एड्रेस डालना है, जैसे मैंने यहाँ पे डाल दिया दो। इसका जो फॉन्ट कलर है वो मैं ब्लैक कर देता हूँ यहाँ से, इस तरीके से थोड़ा सा हल्का ऊपर कर दिया, ये दे मैंने दे दिया। यहाँ पर मैं कोई लोगो लगाना चाहता हूँ यहाँ इसके बीच में, तो मैं इंसर्ट में जाऊँगा, पिक्चर पे जाऊँगा और दिस डिवाइस में, और जिस लोकेशन पे आपका लोगो पड़ा हुआ है उस पर मैं क्लिक करूँगा और यहाँ से इस तरीके से छोटा करूँगा और यहाँ पर रैप टेक्स्ट पे जाऊँगा, टेक्स्ट टू फ्रंट कर लूँगा और यहाँ पे छोटा कर लिया और मैंने इसको यहाँ पर रख दिया इसके बीच में इस तरीके से। इसकी जो ट्रांसपेरेंसी है वो मैं हल्की कर देता हूँ, ये देखिए आप, ये कर दिया इस तरीके से। और मेरे ख्याल से ये पूरा आई कार्ड बन चुका है। इसका जो कलर है आई कार्ड का वो भी मैं चेंज कर देता हूँ। आई कार्ड का जो टेक्स्ट फॉर्मेट है लिखा हुआ है मैं थोड़ा सा रेड कर देता हूँ, ये देखिए इस तरीके से। और मैं इस पूरे आई कार्ड को सेलेक्ट करूँगा, यहाँ पे क्लिक कर लिया मैंने, फॉर्मेट पे क्लिक किया और इसमें सिलेक्शन पेन आ रहा है। मैं कंट्रोल दबा के सभी जो लेयर बने हुए हैं इसके शेप्स के सब पे मैंने क्लिक किया और मैंने यहाँ पर ग्रुप के अंदर जाना है, यहाँ पे इसको ग्रुप बना देना है। आप जैसे ग्रुप बनाया और मैंने यहाँ पे क्लिक किया और कंट्रोल दबा के मैंने इसको कॉपी कर लिया।
और इसमें आप एक फॉर्मेट हमने बना के दिखाया है। इसमें आप चाहें तो नाम भी फिल कर सकते हैं, फ़ोटो चाहें तो फ़ोटो भी आप चेंज कर सकते हैं। जैसे मुझे इसका फ़ोटो चेंज करना है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे और पिक्चर फॉर्मेट में आप जाएंगे और इसके अंदर आपका चेंज पिक्चर एक कमांड आता है। यहाँ पे आपको जाना है, फ्रॉम फाइल में जाना है और उसके बाद आपको जिस लोकेशन पे आपका फ़ोटो पड़ा हुआ है उस पे आपको क्लिक करने, करना है और ये फ़ोटो चेंज हो जाएगा। और इन दोनों को मुझे कॉपी करना है तो कंट्रोल दबा के रखना है और इस पर भी क्लिक कर देना है और कंट्रोल दबा के इसको कॉपी कर लेना है। और कॉपी करने के बाद आप देखेंगे ये भी आपका कॉपी हो चुका है इस तरीके से। तो मैं इसका भी चेंज कर देता हूँ फ़ोटो, चेंज फॉर्मेट, और उसके बाद यहाँ से फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेना है इस तरीके से। यही फ़ोटो चेंज करना है, चेंज कर लेना है यहाँ से चेंज फ़ोटो। और उसके बाद आपका जो भी फ़ोटो आपको इसमें रखना है उस फ़ोटो पे आपको क्लिक कर देना होगा। और मैं फ़ोटो यहाँ से ये फ़ोटो मैं दे देता हूँ। तो इस तरीके से आप फ़ोटो आप डाल सकते हैं। और मैं इसका मैं प्रीव्यू चेक करता हूँ। कंट्रोल के साथ एफ टू दबाया मैंने और आप देखेंगे ये प्रीव्यू आपका आ रहा है। मैं इसके और भी दोनों को क्लिक किया, कंट्रोल डी किया और कंट्रोल डी करने के बाद आप देखेंगे इसको डाउन में स्क्रॉल कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए आ गया ये। फिर दोबारा से कंट्रोल डी किया, एक और मैंने फ़ोटो ले लिया, कॉपी कर लिया इसको और मैंने यहाँ पे इस तरीके से रख दिया। और मैं अब इसको कंट्रोल एफ टू दबाया तो आप देखेंगे आपका जो आई कार्ड का जो फॉर्मेट है वो बन चुका है। देख सकते हैं आप कंट्रोल के साथ एफ टू के साथ। तो मेरे ख्याल से अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।